analogous organ, homologous organ में हमने देखा, homo का मतलब है same, ऐसे organ जिन में same structure है, लेकिन काम अलग अलग है, तो analogous organ इसका different होंगे, ऐसे organ जिन में structure तो अलग-अलग है, लेकिन काम वो same करते हैं, analogous organ में first example रहेगा, wings of words and inset, आप words के wings को देखिए, inset आप तितली के wings को देखिए, दोनों की body structure में कितना difference है, लेकिन काम दोनों same ही करते हैं, फक्षी भी अपने wings का उपयोग उड़ने के लिए करते हैं, और butterfly तितली भी अपने wings का उपयोग उड़ने के लिए ही करती है, तो butterfly एक inset है, word, apes की category को बिलोंग करते हैं, और bats, mammal की category को बिलोंग करते हैं, तो हम यहां कह सकते हैं कि analogous organs में, analogous organ ऐसे जीवों के organ हैं, जिनके ancestor, जिनके पूर्वच common नहीं रहे होंगे, तो analogous organ एक convergent evolution का उदारन है, जहां पूर्वच तो अलग अलग हैं, लेकिन भविश् meaning शकरकंदी, तो sweet potato एक underground root है, और potato एक underground stem है, दोनो analogous organ है, लेकिन दोनों में similarity भी है, similarity क्या है कि दोनों ही starchy food items है, तो sweet potato और potato analogous organs का उदारन है, flippers और penguin और dolphin भी analogous organ का उदारन है, दोनों का structure तो अलग लग है, लेकिन काम दोनों का same है, दोनों ही swimming के लिए अपने flippers का उपय कर लेते हैं, penguin amphibian है, land और water दोनों में ही रह सकता है, लेकिन दोनों ही जीव अपने flippers का उपयोग त्यारने के लिए करते हैं,